इस वीडियो में हम बात करेंगे IPC के सेक्शन 379 के बारे में, धारा तीन सौ नवासी। देखिए 379 IPC का जो सेक्शन है, ये चोरी के लिए लगाया जाता है, चोरी की पनिशमेंट के लिए लगाया जाता है। अगर कोई चोरी करता है तो उसकी पनिशमेंट के लिए लगाया जाता है। इसकी सबसे पहले डेफिनेशन चेक करते हैं, उसके बाद एक एक पॉइंट सिंपल शब्दों में क्लियर करूंगा। इसकी डेफिनेशन क्या कहती है? Whoever commits theft, जो कोई भी थेफ्ट करता है मतलब चोरी करता है, shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to three years. तीन साल तक की इसमें सज़ा मिल सकती है, और विद फाइन या फिर सिर्फ जुर्माना, और विद बोथ या फिर जुर्माना भी होगा, फ़ाइन भी होगा और साथ में तीन साल तक की सज़ा भी होगी। मतलब कोई भी अगर चोरी करता है 379 IPC का सेक्शन लगेगा उस पर। जो कोई चो, चोरी करता है, जो चोर होता है, उस पर 379 IPC का सेक्शन लगेगा और उसको पनिशमेंट मिलेगी। कितनी मिलेगी? तीन साल तक की मिलेगी। तीन साल तक की सज़ा मिल सकती है या फिर ये दोनों ही हो सकते हैं, मतलब तीन साल तक की सज़ा भी और साथ में फ़ाइन भी, या सिर्फ फ़ाइन हो सकता है। ये कोर्ट पे डिपेंड करता है, जज साहब पे डिपेंड करता है। अब इसमें ख़ास बातें क्या हैं? ये Cognizable offence है। कॉग्निजेबल का मतलब क्या होता है कि पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार कर सकती है आरोपी व्यक्ति को, उसको कहते हैं Cognizable offence. ये Non bailable offence है। नॉन बेलेबल का मतलब क्या होता है? देखिए, एक तो होते हैं bailable offence जो कि जमानती अपराध होते हैं, जिनकी जमानत, जिनकी बेल थाने में है, पुलिस स्टेशन में ही हो जाती है, कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है उसमें बेल करवाने के लिए, उसको बोलते हैं bailable offence. ये है नॉन बेलेबल, गैर जमानती अपराध। नॉन bailable offence मतलब गैर जमानती अपराध जिसकी पुलिस स्टेशन में जमानत नहीं होगी, इसकी जमानत के लिए बेल एप्लीकेशन कोर्ट में लगानी पड़ेगी जज साहब के सामने। उसके बाद कोर्ट पे डिपेंड करेगा कि जमानत देनी है या नहीं देनी है। तो ये नॉन bailable offence है। ये Compoundable offence है। कंपाउंडेबल का मतलब क्या होता है? समझौतावादी ऑफेंस। एक होता है नॉन कंपाउंडेबल जिसमें गैर समझौता होता है, उसमें समझौता नहीं किया जा सकता, लेकिन ये Compoundable offence है। तो अगर दोनों पार्टियां चाहें, मतलब जिसने कंप्लेंट दी है और जिसने चोरी की है, अगर वो दोनों आपस में राज़ीनामा करना चाहें तो वो कंपाउंडेबल है, ये समझौता कर सकते हैं, केस ख़त्म करवाया जा सकता है। तो 379 IPC का सेक्शन यही कहता है कि अगर कोई चोरी करता है तो उसमें फिर तीन साल तक की उसको सज़ा मिल मिलेगी, या फिर फ़ाइन होगा, या फिर ये दोनों होंगे। नॉन बेलेबल है मतलब गैर जमानती है, कॉग्निजेबल है मतलब पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तार कर लेगी, कंपाउंडेबल है मतलब इसमें समझौता किया जा सकता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा IPC का सेक्शन 379। अगर कोई चोरी करता है तो उसको कितनी सज़ा मिलती है ये आपको पता चल गया होगा। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर कानून से रिलेटेड वीडियोस बनाए जाते हैं सिंपल शब्दों में, सिंपल भाषा में, जो कि आसानी से आपको समझ में आ सकें, जानकार बनाएँ, सशक्त बनाएँ। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे किसी और सेक्शन के बारे में। शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद।